लिए प्रभु यीशु मसीह के नाम से मैं आप सबका अभिवादन करती हूँ, धन्यवाद करती हूँ कि आज फिर से मुझे एक मौका दिया गया है कि मैं परमेश्वर पिता के वचनों को आपके सामने ला के रखूँ। तो आइए हम छोटी सी दुआ करेंगे। अति अनुग्रहकारी हमारे जीवित परमेश्वर पिता, धन्यवाद के साथ आपके आगे हम आए हैं परमेश्वर पिता। आज के जो वचनों से हम सीखे हैं और जो सीखने जा रहे हैं परमेश्वर पिता, हम सब की आँखों को खोले और हमारे दिलों को खोले परमेश्वर पिता, कि हम आपको अपने जीवन में आप अपने उद्धारकर्ता के रूप में स्वीकार करें। धन्यवाद पिता सारी बातों के लिए, जो कुछ भी हमने मांगा है हमारे उद्धारकर्ता प्रभु यीशु मसीह के नाम से मांगा है, सुने और दया से ग्रहण करें। धन्यवाद। Thank you, thank you father, thank you पिता। आइए हम वचनों से पढ़ेंगे और मैंने आज जो चैप्टर लिया है वो मत्ती रचित सुसमाचार, उसका चैप्टर 21 1 से 11 आया तक हम पढ़ेंगे। जब वे यरूशलेम के निकट पहुँचे और जैतून पहाड़ पर बेतफगे के पास आए तो यीशु ने दो चेलों से यह कहकर भेजा कि सामने के गाँव में जाओ, वहाँ पहुँचते ही एक गद्दी बंधी हुई है, उसके साथ बच्चा तुम्हें मिलेगा और खोलकर मेरे पास ले आओ। यदि कोई तुम्हें पूछे तो कहना कि प्रभु का उसका प्रयोजन है, तब वह तुरंत उन्हें भेज देगा। यह इसलिए हुआ कि जो वचन भविष्यवक्ता के द्वारा कहा गया था कि वह पूरा हो। सिय्योन की बेटी आ, सिय्योन की बेटी से कहो कि देख तेरा राजा तेरे पास आए, वह नम्र और गद्दे पर बैठा हुआ है, वरन लो, लोदू के बच्चे पर। आ, चेलों ने जाकर जैसा यीशु ने कहा था वैसा किया। वह गद्दी और बच्चे को लाकर उन पर अपने कपड़े डाले और उन पर वह उस पर बैठ गया। तब बहुत से लोग ने अपने कपड़े मार्ग में बिछाए और अन्य लोगों ने भेड़ों के पेड़ों से डालियाँ काट कर मार्ग में बिछाई। जो भीड़ आगे आगे जाती थी और पीछे पीछे चली आती थी, पुकार पुकार कर कहती थी कि दाऊद के संतान की होसाना, धन्य हो जो प्रभु के नाम से आते हैं, आकाश में होसाना। जब उसने यरूशलेम में प्रवेश किया तो, तो सारे नगर में हलबली मच गई और लोग कहने लगे कि यह कौन है। लोग ने कहा यह गालील के नाजरत का भविष्यवक्ता यीशु है। यहाँ पे हम ये वचन हमने अभी पढ़े हैं, लेकिन हम देखेंगे इस वचनों से ही कि किस तरह वचन हमें समझाता है कि पाम संडे का मतलब क्या है। तो जो संडे है बिफोर होली वीक बिफोर जो संडे आता है उसे पाम संडे हम के, सब पाम संडे के रूप में मनाते हैं। और कौन इन आ, सल, आ, पाम संडे को मनाते हैं? तो रोमन कैथोलिक, ऑर्थोडॉक्स और प्रोटेस्टेंट क्रिश्चियन जो होते हैं वो ये पाम संडे फेस्टिवल है उनको मनाते हैं। आगे हम देखेंगे कि आ, पाम संडे का जो ये पर्व है तो हम देखेंगे कि ह्यूमन हिस्ट्री में ऐसा कोई महत्वपूर्ण दिन नहीं है कि प्रभु यीशु ने सूली पर चढ़ाना और उसका मृत्यु मृत्यु पर विजयी होना। बहुत सारी घटनाएं हमारे संसार में घटी है, लेकिन हमारे हम देखेंगे कि इसके अलावा और इतनी महत्वपूर्ण चर्चा किसी की भी नहीं होती है, ना ही उन पर कई सारे पुस्तक लिखे गए हैं और कई सारी बातें उन पर होती रहती है और कई लोगों को इस पर प्रकाशन मिलता रहता है। तो हम देखते हैं कि ये बहुत बड़ी घटना थी। ये होली वीक हमारे लिए एक बहुत महत्वपूर्ण बात हमारे जीवन में, सारे क्रिश्चियन समाज के लिए एक बहुत बड़ा फेस्टिवल है। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि यरूशलेम में विजय प्रवेश, प्रभु यीशु का विजय प्रवेश यरूशलेम में। तो यहाँ पे हम देखेंगे कि आइए हम वचनों से देखेंगे कि किस तरह नाट्यात्मक रूप से प्रभु यीशु गधे के ऊपर आए। ना तो उन्होंने घोड़ा चूज किया, ना रथ रथ पे आए, लेकिन जिस तरह हम देखते हैं कि वचन कहता है, यह जकारिया प्रबोधक की पुस्तक उसका नाइन नाइन में लिखा है कि हे सिय्योन बहुत ही मगन हो, हे यरूशलेम जय जयकार कर, क्योंकि तेरा राजा तेरे पास आएगा, वह धर्मी और उद्धार पाया हुआ है, वो दीन है। तो दीन जो गधा गधे का बच्चा है वो दीनता का सूचन करता है, और हम देखते हैं कि वो दीन है और वो गधे पर वरन गधी के बछड़े पर चढ़ा हुआ आएगा। तो यहाँ पे हम देखते हैं कि भविष्य वक्ताओं ने बार बार कई जगह पे यशायाह नबी की पुस्तक में भी उसका 53 चैप्टर 4 से 5 आयत आयत में भी लिखा गया है कि किस तरह परमेश्वर का आना, प्रभु यीशु का आना जगत के उद्धार के लिए, वो सारी बातें भविष्य वक्ताओं ने ओल्ड टेस्टामेंट में लिखी गई है। तो यहाँ पे हम देखते हैं कि थ्री टाइप के जैसे कि क्राउड थे, जैसे एक क्राउड में सादुकी और फरोसी थे, दूसरा एक क्राउड था जिन लोगों ने उसके चेले थे, और एक क्राउड ऐसा भी था कि जिनमें जो चमत्कार प्रभु यीशु ने किए थे तो वो चमत्कार के ऊपर से वो लोग प्रभु यीशु के, प्रभु यीशु को देखने के लिए वहां पे इकट्ठा हुए थे। तो यहाँ पे हम देखते हैं कि तीन प्रकार के क्राउड वहां पे है और ये देखते हैं कि वो लोग बड़ी जैसे कि उसको मान से इतना मान देते कि अपने कपड़ों को भी वो रास्ते में बिछा देते हैं और खजूर की जो डालियां थी उनको भी बिछा देते हैं। तो उन्होंने हम देखते हैं कि पवित्र शास्त्र हमें सिखाता है कि जो अनुयायी की भीड़ वहां पर थी उन्होंने बड़े उत्साह से उत्साह से परमेश्वर को महिमा देते हुए परमेश्वर के नाम पर जो राजा आया था उसका धन्यवाद किया। यहाँ पर हम देखते हैं कि वो कहते हैं कि जो परमेश्वर के नाम पर आता है उसको धन्यवाद। तो वो जानते भी है कि वो एक अभिषिक्त राजा है और परमेश्वर के द्वारा भेजा गया राजा है। तो ये दो बातें उन उन लोगों वो लोग जानते थे। फिर भी यहाँ पे हम देखते हैं कि दूसरी बात यह है कि दूसरा क्राउड ये है कि वो लोग क्यों उन्होंने विरोध किया। तो हम दसवीं आया से हम देखेंगे कि जब उन्होंने यरूशलेम में प्रवेश किया तो सारे नगर में हलचल मच गई। तो यहाँ पे ये जो हलचल वाला जो पोर्शन है तो हम देखते हैं कि क्यों हलचल मच गई, क्योंकि कई लोग ऐसे भी थे जो प्रभु यीशु का वहां पे आना तो उनके लिए एक खतरे की निशानी के रूप में था। तो उन लोगों के दिलों में हलचल मच गई। दो प्रकार के लोग यहाँ पे हम देखते हैं कि एक उसके अनुयायी है, दूसरे एक लोग है कि जो साधु की फरोसी है, और जो लोग तीसरे वर्ग है जो उसको देखने के लिए आए थे कि वो कौन है जिसने मुर्दों में से जिलाया है। तो यहाँ पे हम देखेंगे कि आ, किस तरह नगर में हलचल मच गई। और हम देखेंगे कि ये बातें क्यों हुई। जैसे कि हम देखते हैं कि पहले वो मान देकर उसको बुलाते हैं और दूसरी बार वो उसको वधस्तंभ पर जड़ाने की मांग करते हैं। तो ये विरोधाभास क्यों है? क्यों ऐसे ऐसा विरोधाभास हुआ कि वो लोग एक बार बोलते हैं कि प्रभु के नाम में आए हुए जो सेवक है उसका धन्यवाद करो, और दूसरी ओर वो बताते हैं कि उसको सूली पे चढ़ाओ। तो ये दो बात करने का कारण यही है कि उस समय का जो साम्राज्य था वो ग्रीक, रोमन और ज्यू, वो तीन बड़ी साम्राज्य थी, उनसे बना हुआ वो साम्राज्य था और वहां पे एस्टाब्लिश हुए थे। ग्रीक लोग जो है वो सब, उसकी जो सभ्यता थी वो संस्कृति के पीछे उनका समय था कि वो जैसे कि नाट्य कला या चित्रकला या लेखन कार्य या साइंस के पीछे लगे हुए थे। और जो रोमन साम्राज्य था वो एक सैनिक योद्धा के रूप में जो क्रूरता का प्रदर्शन करते थे और लोगों को बहुत ही क्रूरता से उनके साथ बिहेव करते थे। और उस समय का जो माहौल था उसमें सेवेंटी परसेंट लोग गुलामी के गुलाम थे और गुलामी में लदे हुए थे। और हम देखते हैं कि पवित्र शास्त्र में भी लिखा है कि उनके जो कान की जो बुट होती थी उसको भी वो उसको जैसे कि छेदते थे, तो उसके लिए वो गुलाम परमानेंटली वो हो जाता था। तो जो जिस तरह वो सताए दबाए पीसे हुए लोग थे, तो वो अपने छुटकारे की आशा लगाए हुए बैठे थे और उन्होंने वचनों से ये पढ़ा कि एक उद्धारकर्ता आने वाला है, एक मसीहा आने वाला है, लेकिन वो मसीहा कौन से रूप में आएगा वो उन लोगों को पता नहीं था। वचनों से वो पढ़ते थे लेकिन वो समझते नहीं थे, क्योंकि वो इतने दबे कचड़े और पीसे हुए लोग थे कि वचन की जो गहराई थी, वचन की जो सच्चाई थी, उसका प्रकाशन उन पर नहीं पड़ता था। और हम देखते हैं कि वो लोग किस तरह जैसे कि पाप और शराब की जिंदगी में दबे हुए थे। तब उन्होंने देखा कि एक उद्धारकर्ता, और उन्होंने देखा कि चलो प्रभु यीशु मसीहा हमारे उद्धार के लिए आ गया है, और उन्होंने सोचा कि ये आएगा और वर्ल्डली जो भौतिक आ, उसकी कलीसिया है कि या पॉलिटिकल सिस्टम है उसमें वो एंटर करेंगे। लेकिन हम देखते हैं कि यहाँ उसके बावजूद विपरीत परिणाम हुआ कि उन्होंने तो एक नम्र दास के रूप में आए, ना ही उन्होंने एक राजा के रूप में उन लोगों को छुड़ाया, ना ही गुलामी से छुड़ाया, ना ही उन लोगों की सुरक्षा करी। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि वो ही मार खाता है। तो उन लोगों ने सोचा कि हमारा जो मसीहा है, हमारे छुड़ाने वाला है, तो वो तो हमें इन लोगों से छुड़ाएगा जो हम पर दमन करते हैं, सितम करते हैं। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि वो तो खुद सितम सहने वाला है। तो तब उनका जो रवैया था उनके प्रति वो पूरा बदल गया और उन्होंने उसके जैसे कि हम बोलते लिखा है कि उनके लिए उन्होंने क्रूस की मौत के लिए भी उन्होंने कह दिया कि उसको लटकाया जाए सूली पे। तो आज हम देखेंगे कि प्रभु यीशु का जो राज्य था तो वो क्या था। तो यहाँ पे जो उसकी जो प्रभु यीशु का, लेकिन वह हमारे दिलों और दिमाग के, जो हमारे दिल का जो राज्यासन है उस पे बसने आया था, और परमेश्वर की योजना जो हमारे उद्धार के लिए थी उसको पूरी करने के लिए आया था। वो उन्होंने समझा नहीं, जो वचनों में लिखा था वो पढ़ते थे या नहीं पढ़ते थे वो पता नहीं, लेकिन अगर पढ़ा होता तो वो उन्होंने जरूर जान लिया होता कि ये इस मसीहा का मतलब क्या है कि जो जगत के पापों से हमें छुड़ाने के लिए आने वाला था। लेकिन हम उससे ये बातें जैसे कि भौतिक जो पॉलिटिकल सिस्टम है उनसे छुड़ाने की अभिलाषा रखते हैं। वहां पे उनकी जो अभिलाषा वो पूरी नहीं हुई, इसलिए उन्होंने उनको सूली पे लटकाने की मांग करी। और हम आगे देखेंगे कि प्रभु यीशु ने उन लोगों को क्या उत्तर दिया। तो यूहन्ना रचित सुसमाचार अठारह उनका छत्तीस पद में लिखा है कि यीशु ने उसे उत्तर दिया कि मेरा राज्य इस संसार का नहीं, यदि मेरा राज्य इस संसार का होता तो मेरे सेवक लड़ते कि मैं यहूदियों के हाथ में सौंपा न जाऊं, परंतु मेरा राज्य यहाँ का नहीं है। ये वचन हमें सिखाता है। लेकिन जो लोग की अभिलाषाएं थी उसके हिसाब से नहीं हुआ और लोगों ने उसको सूली पे चढ़ाने की मांग करी। तो यहाँ पे हम देखते हैं कि प्रभु यीशु मसीह का आने का मकसद तो हमारे दिलों पर राज करने का था, हमें उद्धार का मार्ग बताने का था और हमें उद्धार देने का था। तो यहाँ पे हम देखेंगे कि हम किस तरह प्रभु यीशु को अपने जीवन में अपनाइए। तो आइए हम हमारे जीवन को चेक करें कि हम कौन से क्राउड में हैं। जो क्राउड प्रभु यीशु का जैसे कि होसाना होसाना करता था उसी क्राउड में है, या जो प्रभु यीशु को सूली पे लटकाने वाली बात कर रहा था उस क्राउड में है। क्योंकि हमारा उद्धार करता तो ना ही हमें इस जगिक जो सिस्टम है उसे छुड़ाने के लिए नहीं, लेकिन जो उसकी अनंतकालिक जो योजना है तो उसमें बसाने के लिए वो हमें तैयार करने के लिए आया था। तो हम हम भी ऐसे ही आज के दौर में हम जानते हैं कि second coming of Jesus Christ, तो हम राह, राह देख रहे हैं कि परमेश्वर का राज्य आने वाला है। तो उसके लिए हमारी तैयारी क्या है? हम क्या उसके लिए तैयार हैं? क्या हमने अपने उद्धारकर्ता को हमारे हृदय सिंहासन में स्थान दिया है कि हम वचनों से पढ़ते हैं, लेकिन वही बातें हमारे जीवन से जब हम परेशानी से या सताव से पीड़ित होते हैं, तब कभी-कभी हम ऐसा कि परमेश्वर के वचनों पर नहीं विश्वास करते हैं और उसी क्राउड के जैसा कि उन्होंने ये नहीं किया तो हम परमेश्वर को छोड़ दे। तो उसी तरह हम भी उसी क्राउड में खड़े हैं कि इस जगत के जो सताव है, तनाव है, उससे वो हमें नहीं छुड़ाता है, तो हम जगत के क्राउड में जाके मिल जाए। तो आ, मेरे प्रिय भाई और बहनों, हम अपने हृदय को जांचे और परमेश्वर के वचनों से पढ़े कि उद्धार का कार्य तो उन्होंने सूली पे कर ही दिया है और जो अनंतकालिक जीवन वो हमें देने के लिए जा रहा है, तो उस अनंतकालिक जीवन की आस लगा के हम उसके आने की बाट को देखे और ना ही मतवान न हो, और हमारे परमेश्वर पिता का जो उद्धार का कार्य उन्होंने सूली पे किया है उसका हम धन्यवाद करें और आने वाले जीवन में हम उसकी आशीषों को पाए। तो मैं धन्यवाद करती हूँ परमेश्वर पिता के इस कार्य के लिए और प्रभु यीशु के विजयवंत प्रवेश के लिए। और हम सब अपने दिलों को टटोले और जांचे कि हम कहाँ पे खड़े हैं।